Bangla Sahayata Kendra registration. तो बंगाल सरकार ने बंगाल सहायता केंद्र निकाला है ताकि जितने भी छात्र हैं उन सबको मदद मिल सके। बांग्ला सहायता केंद्र बेनिफिट्स, इसके क्या क्या बेनिफिट्स हैं? पहला है, वे इन केंद्रों पर जाकर आसानी से योजनाओं का लाभ उठा सकते हैं और उनके बारे में जानकारी एकत्र कर सकते हैं। उनका जानकारी भी उठा सकते हैं और योजना का लाभ भी उठा सकते हैं। दूसरा है, यह केंद्र पश्चिम बंगाल के सभी नागरिकों के लिए खुले हैं। इसमें सब जितने भी पश्चिम बंगाल के लोग हैं सभी लोग के लिए है ये योजना। तीसरा है, जिन नागरिकों के पास इंटरनेट कनेक्शन नहीं है वे भी इन केंद्रों के कल्याणकारी योजनाएँ के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो आप भी आवेदन कर सकते हैं अगर आपके पास इंटरनेट कनेक्शन नहीं है तो आप केंद्र में जाके कल्याणकारी योजनाएँ के लिए आवेदन कर सकते हैं। चौथा है, रोजगार के अवसर, चूँकि निवासी इन केंद्रों को खोल सकते हैं और सरकार द्वारा भुगतान प्राप्त कर सकते हैं। आप भी इस तरह का केंद्र खोल सकते हैं। खोलेंगे तो आपको सरकार तरफ से मदद मिलेगा। तो इसको भरने के लिए आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाइए। ऑफिशियल वेबसाइट है B S K dot W B dot G O V dot in. इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे आने के बाद आपका ऐसा होम पेज खुल जाएगा। होम पेज खुलने के बाद यहाँ राइट तरफ आपको सिटीजन लॉगिन जो दिख रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपका नेक्स्ट पेज जो खुलेगा इसमें आपको registration form for Indian citizen only दिखाई दे रहा है। इस पर आपको यहाँ पे अपना नंबर भर देना है। नंबर भरने के बाद यहाँ जो गेट ओ टी पी लिखा हुआ है इस पर क्लिक कर दीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ मोबाइल नंबर जो आप भरे थे, फिर यहाँ पे आपको पासवर्ड मांगेगा, तो पासवर्ड यहाँ भर दीजिए। पासवर्ड भरने के बाद यहाँ जो वैलिडेट ओ टी पी लिखा हुआ है इस पर क्लिक कर दीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद आपका ऐसा फॉर्म खुल जाएगा। फॉर्म खुलेगा, इसमें आपसे क्या-क्या मांगा गया है। अल्टरनेटिव फ़ोन नंबर, अगर आपके पास और भी कोई नंबर है फ़ोन नंबर तो उसको भर दीजिए। डॉक्यूमेंट टाइप में यहाँ सेलेक्ट कर लीजिए। नेम यहाँ भर दीजिए, फादर्स नेम, डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पे ब्लॉक, म्यूनसिपलिटी या म्यूनसिपल कॉरपोरेशन, अपना ईमेल, डॉक्यूमेंट का नंबर। डॉक्यूमेंट अगर आप यहाँ आधार कार्ड सेलेक्ट करते हैं तो आधार कार्ड का नंबर यहाँ दे दीजिए। Post office, police station, house number दे दीजिए या ward number, village, gender, religion select कर लीजिए। यहाँ पे S C, S T, O B C, general जो है यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ भरिएगा तो ऑटोमेटिक आपका यहाँ पे एज आ जाएगा। उसके बाद यहाँ बोला है password to log in into B S K, तो आपको यहाँ पे एक पासवर्ड बना लेना है। तो यहाँ बताया गया है मिनिमम छः कैरेक्टर का कम्बिनेशन होना चाहिए of a character, upper and lower both. तो स्पेशल कैरेक्टर एंड नंबर, तो स्पेशल कैरेक्टर आप उसमें कोई भी नंबर रखते हैं तो उसमें अल्फ़ाबेटिक भी जोड़ दीजिए, नंबर भी जोड़ दीजिए। और यहाँ स्पेशल कैरेक्टर बोल रहा है, मतलब कि आप हैश टैग या एट द रेट भी जोड़ के छः डिजिट का यहाँ पासवर्ड बना लीजिए और उस पासवर्ड को आप फिर से कंफर्म पासवर्ड कर दीजिए, यहाँ भर दीजिए। यहाँ भरने के बाद यहाँ जो सबमिट का ऑप्शन दिख रहा है, सबमिट पे आप क्लिक कर दीजिए। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपका प्रोसेस पूरा हो जाएगा।